अकोला जिले में कोरोना के संक्रमण की गति ने तेजी पकड़ी है। अब ग्रामीण इलाकों के साथ शहर में भी फिर से बड़ी तादाद में पॉजिटिव मरीज निकल रहे हैं, जिनका आंकड़ा अब 600 की ओर बढ़ रहा है। बुधवार 12 अगस्त की सुबह 15 नए पॉजिटिव मरीज निकले हैं, जिसमें दो महिला और 13 पुरुष मरीजों का समावेश है। इन मरीजों में केलकर हॉस्पिटल के दो मरीज हैं, जबकि अन्य मरीज गीतानगर, कापसी, जीएमसी, मूर्तिजापुर, भीमनगर, बड़ी उमरी, कौलखेड़, कृषिनगर, नीमकरदा, जठारपेट, सस्ती कोठारी और बार्शी टाकली तहसील के वाघाली वरखेड़ के हैं। इस दौरान बुधवार को उपचार के दौरान 55 वर्षीय पुरुष मरीज की मौत हो गई, जो बार्शी टाकली के वंजारीपुरा निवासी था, जिसे 11 अगस्त को दाखिल किया गया था। मंगलवार की रात रैपिड एंटीजन टेस्ट में सात मरीजों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, जिनका समावेश आज की पॉजिटिव रिपोर्ट संख्या और दाखिल मरीज संख्या में किया गया है। अभी तक प्राप्त पॉजिटिव रिपोर्ट की संख्या 3123 हो गई है। मरने वालों की संख्या 118 है। अभी तक 2444 मरीजों को डिस्चार्ज किया जा चुका है। एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या पाँच सौ इकसठ है। इस प्रकार की जानकारी सरकारी वैद्यकीय महाविद्यालय द्वारा दी गई है।